हेलो फैमिली, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? I hope सब लोग अच्छे होंगे। नॉर्मली फ्रेंड्स, बहुत सी महिलाओं को pregnancy में kamar dard की शिकायत होती है। एटलीस्ट 50 से 70% महिलाओं को kamar dard की शिकायत होती है pregnancy में। कुछ महिलाओं को फर्स्ट सेकंड ट्राइमेस्टर में भी हो सकती है, लेकिन मोस्टली लेडीज में थर्ड ट्राइमेस्टर में kamar dard की शिकायत बनी रहती है। kamar dard और पीठ में दर्द, ये समस्या होती ही होती है। कुछ महिलाओं को थोड़ा कम kamar dard होता है, कुछ महिलाओं को बहुत ज्यादा कमर या पीठ में दर्द होता है। वैसे तो अगर थोड़ा बहुत आपका kamar dard होता है तो ये नॉर्मल समस्या मानी जाती है, ये सबको ही होता है, क्योंकि pregnancy में kamar dard काफी सारे कारणों की वजह से होता है। तो आज हम कारण के बारे में बात नहीं करेंगे, क्योंकि जब हो ही रहा है kamar dard तो उसके कारण क्या जानना। डायरेक्ट हम बात करेंगे इसके उपाय के बारे में कि आप kamar dard से कैसे बच सकते हैं, कैसे kamar dard को सही कर सकते हैं। क्योंकि जब गर्भवती महिलाओं को कमर या पीठ में दर्द की समस्या होती है तो डेली रूटीन के जो काम होते हैं उनको करने में प्रॉब्लम होती है। साथ में जब सोने जाओ ना तो नींद ही नहीं आती है kamar dard की वजह से। इसीलिए कारण से ज्यादा हमें इसके उपाय जानने की ज्यादा जरूरत है। तो सभी गर्भवती महिलाएं चाहती हैं कि वो kamar dard को अपने सही कर पाएं, kamar dard से बच पाएं। तो आज मैं आपको कुछ ऐसे उपाय बताने वाली हूँ, बहुत ही ज्यादा इजी है, सिंपल है, बहुत ही ज्यादा सिंपल है, जिससे आप kamar dard से बच भी सकती हैं और kamar dard को सही भी कर सकती हैं। मतलब pregnancy के समय होने वाले पीठ और kamar dard से आप राहत पा सकती हैं। तो चलिए जानते हैं कौन से वो टिप्स हैं। उससे पहले आप चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो, और पास में जो नोटिफिकेशन बेल है उसको दबा के ऑल पर क्लिक जरूर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं अब आज का video. तो फ्रेंड, सबसे पहला उपाय है kamar dard से राहत पाने के लिए कि आपको रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। शुरुआती pregnancy में जब आपकी pregnancy स्टार्ट हुई है, मतलब फर्स्ट ट्राइमेस्टर से आपको हल्की एक्सरसाइज करनी चाहिए। पहले आपको 10 मिनट से स्टार्टिंग करनी चाहिए। पहले आप 10 मिनट एक्सरसाइज करें और फिर इस टाइमिंग को बढ़ाती जाएं। सेम आपको ऐसे ही वॉकिंग में करना है कि पहले आप 10 मिनट से स्टार्ट करें, फिर अपनी वॉकिंग टाइमिंग आप बढ़ाते जाएं धीरे धीरे, जैसे जैसे आपकी pregnancy बढ़ती जाती है। आप जैसे कि एक्सरसाइज में योगासन कर सकती हैं, योगासन लाइट योगा जो होते हैं वो आप कर सकती हैं, और डेली सुबह शाम वॉकिंग भी कर सकती हैं। इससे आपकी पीठ की और कमर की मांसपेशियां मजबूत होती हैं और दर्द से आपको राहत मिलती है। तो डेली का आप रूटीन बना लीजिए। अगर आपकी शुरुआती pregnancy है तो 10 मिनट कीजिए और फिर धीरे धीरे टाइमिंग आप बढ़ाती जाइए। दूसरा टिप्स है कि आपको मालिश करनी चाहिए। मालिश के लिए आप हल्का गुनगुना तेल इस्तेमाल करें। हल्का गुनगुना आप सरसों का तेल ले सकती हैं, आपके लिए ज्यादा फायदेमंद रहेगा। हल्का सा सरसों का तेल अपनी फिंगर पर लेके और पीछे अपने हैंड ले जाके हल्के हल्के हाथों से आप मसाज कीजिए, इससे भी आपको kamar dard में राहत मिलेगी। नहीं तो आप अपने पार्टनर की हेल्प भी ले सकती हैं, और या फिर आप ठंडी या गर्म सिकाई भी कर सकती हैं। अगर आपको कमर में बहुत ज्यादा पेन है, पीठ में बहुत ज्यादा पेन है, तो आप ठंडी गर्म सिकाई से भी कमर और पीठ दर्द में आराम पा सकती हैं। एक कॉटन के कपड़े में आइस क्यूब को ले लीजिए और फिर डैप डैप करके सिकाई कीजिए। गर्म सिकाई अगर आप करना चाहते हैं, हॉट वाटर बैग से भी आप गर्म सिकाई कर सकते हैं। दोनों ही तरीकों से अगर आप सिकाई करते हैं, साथ में अगर मालिश भी करते हैं तो आपकी मांसपेशियों में रिलैक्स मिलेगा, जिससे आपको kamar dard में भी राहत मिलेगी। तीसरी चीज है, अगर आप सही पोजीशन में pregnancy के टाइम पे उठते हैं, बैठते हैं, चलते हैं, सही पोजीशन में लेटते हैं, इससे आपके कमर में और पीठ में जो दर्द है उसमें कमी आती है, उससे आपको राहत मिलती है। इसीलिए आपको सही पोजीशन में बैठने की और सही पोजीशन में लेटने की कोशिश करनी चाहिए। हमेशा अपने पैरों को फैलाकर बैठना चाहिए। कमर के पीछे एक सॉफ्ट पिलो आप जरूर लगाएं, इससे आपको kamar dard में काफी राहत मिलेगी क्योंकि आपकी पोजीशन सही रहेगी। साथ में लेटती हैं तो ज्यादा से ज्यादा बाएं करवट करके ही लेटें, इससे भी आपको कमर और पीठ दर्द में बहुत ज्यादा राहत मिलती है। अगर आप सीधे लेटते हैं तो इससे क्या होता है कि आपकी रीढ़ की हड्डी पर बच्चे का प्रेशर पड़ता है, जिस वजह से आपको kamar dard और ज्यादा होगी। तो आप ज्यादा से ज्यादा pregnancy में लेफ्ट साइड करवट करके लेटें, इससे भी आपको कमर और पीठ दर्द में राहत मिलेगी। साथ ही साथ ज्यादा टाइट कपड़े भी आपको नहीं पहनने चाहिए और ज्यादा भारी सामान भी नहीं उठाना चाहिए अगर आप kamar dard से बचना चाहते हैं तो, क्योंकि ये दोनों ही आपके बच्चे के लिए तो नुकसानदायक हैं ही, साथ में आपको भी प्रॉब्लम खड़ी कर सकते हैं। इसके बाद जब भी आप लेटी हैं या बैठी हैं तो झटके से आपको नहीं उठना चाहिए। kamar dard से बचने के लिए ज्यादा देर तक अपने पैरों पर दबाव भी नहीं पड़ने देना चाहिए, जिसके लिए आपको ज्यादा देर तक खड़े भी नहीं रहना चाहिए, क्योंकि अगर आप ज्यादा टाइम खड़ी रहती हैं तो गर्भाशय का जो वजन होता है, बच्चे का वजन होता है, वो आपके पैरों पर दबाव डालता है, जिस वजह से भी कमर और पीठ में आपके दर्द होने लगता है। ज्यादा देर तक खड़े होना अवॉइड करें। साथ ही साथ अगर कमर और पीठ दर्द से बचना है तो झुकना भी नहीं चाहिए। अगर आप झुकती हैं तो इससे कमर की और पीठ की जो आपकी मांसपेशियां होती हैं उनमें खिंचाव होता है और ये दर्द होने लगता है, इसीलिए pregnancy में झुकना नहीं चाहिए। इसके बाद आप अगर बहुत ज्यादा परेशान है कमर और पीठ दर्द से तो आप मैटरनिटी बेल्ट का यूज कर सकती हैं। ये आपके टमी को सपोर्ट देता है, जिस वजह से आपको कमर और पीठ दर्द नहीं होता है, तो आप मैटरनिटी बेल्ट का यूज भी कर सकती हैं। तो अगर आप अपनी pregnancy में इन सारी बातों पर ध्यान देती हैं तो kamar dard से बच तो सकती हैं, साथ में kamar dard से आप राहत भी पा सकती हैं, मतलब kamar dard को आप सही कर सकती हैं। तो इन सब बातों पर ध्यान दीजिए और अगर video अच्छा लगा है तो एक लाइक जरूर कीजिए। मिलती हूँ आप सबसे अब अगले video में। Bye bye, thank you.